प्रधानमंत्री जनता की कर्जा माफ़ी को बहुत सीरियसली ले रहे हैं तो बहुत सारे लोगों के सवाल आए। लोगों ने कहा कि सर, क्या वाकई प्रधानमंत्री देश की जनता का कर्जा माफ़ करने जा रहे हैं? क्या प्रधानमंत्री जी ने ऐसा मन बना लिया है? क्या हम इस बात पर विश्वास कर सकते हैं? क्या वाकई हम थोड़ा सा भी ट्रस्ट कर सकते हैं कि वर्तमान सरकार जनता के हित में काम करने जा रही है, जनता का कर्जा माफ़ करने जा रही है? साथियों, मैंने आपसे बार बार कहा है, सरकार के पास बहुत ताकत होती है। सरकार अगर कुछ तय कर ले कि सरकार को करना है तो कोई ऐसी ताकत नहीं है जो सरकार को रोक सके वो करने से। बिल्कुल ये बात सौ प्रतिशत सच है कि यदि नरेंद्र मोदी जी चाहें तो तुरंत जनता को कर्जा मुक्त कर सकते हैं, कम से कम उन लोगों का जिन लोगों का परिवार का कोई व्यक्ति कमाने वाला नहीं रहा या कमाई का कोई साधन नहीं रहा, जिनकी नौकरी छूट गई, जिनका व्यापार बंद हो गया, उनका कर्जा तुरंत माफ किया जा सकता है। और जहाँ तक आपका यह सवाल है कि क्या वाकई प्रधानमंत्री जी इसको सीरियसली ले रहे हैं, मैं मानता हूँ ले रहे हैं, या ये यूँ कहें कि लेना ही चाहिए, क्योंकि वो राजनीति को समझते हैं, वो जानते हैं ये कितना बड़ा मुद्दा है या ये कितना बड़ा मुद्दा बन सकता है। क्योंकि अभी तो दो लाख पच्चीस हजार लोग जुड़े हैं, सोचिए कल ये अगर एक करोड़ लोग जुड़ गए, जो हमारा मिशन भी है, तो क्या होगा? अगर ये लोग किसानों की तरह आकर के बैठ गए प्रधानमंत्री आवास के बाहर या दिल्ली में आकर के बैठ गए, और इन लोगों के पास तो कमाई का कोई साधन भी नहीं है, तो ये लोग तो तब तक नहीं जाने वाले होंगे जब तक उनका कर्जा माफ ना हो जाए, सरकार उनका कर्जा मुक्त ना कर दे। और जब बड़े-बड़े उद्योगपतियों को राहत दी जा सकती है, मदद की जा सकती है, उनके लिए अलग-अलग पैकेज लाए जा सकते हैं, तो आम जनता ने ऐसा कौन सा गुनाह कर दिया? क्यों नहीं करेंगे प्रधानमंत्री? ये लोग यहां भी कह रहे हैं कि नहीं, ये सरकार से तो उम्मीद करना बे-, बेईमानी है, ये सरकार तो उद्योगपतियों की सरकार है। बिल्कुल सही बात है, कुछ सरकारें उद्योगपतियों के लिए काम करती हैं और कुछ सरकारें ऐसी होती हैं जो जनता के हित में काम करती हैं, लेकिन उद्योगपतियों के लिए काम करने के लिए भी नरेंद्र मोदी जी या भारतीय जनता पार्टी को सत्ता में रहना पड़ेगा और सत्ता में लाने के लिए जनता का समर्थन चाहिए होगा। तो ये उनकी मजबूरी ही सही, लेकिन मजबूरी में भी उन्हें काम करना ही पड़ेगा कि जनता का कर्जा माफ करना पड़ेगा अगर उन्हें सत्ता में रहना है, आगे सत्ता में आना है। क्योंकि बड़े-बड़े उद्योगपति की मदद कब कर पाएँगे? अगर मान लीजिए आपकी बात ही सही मान लें कि सरकार केवल उद्योगपतियों की मदद कर रही है, बड़े लोगों की मदद कर रही है, उनकी मदद करने के लिए भी सत्ता में होना जरूरी है। और सत्ता में केवल तभी आ सकते हैं जब जन समर्थन हो, जब जनता का वोट मिले। और जनता को नाराज करके तो सत्ता ही नहीं रहेगी, और जब सत्ता ही नहीं रहेगी तो उन बड़े लोगों का मदद कैसे करेंगे? तो ये बात मैं समझता हूँ नरेंद्र मोदी जी बहुत अच्छी तरह समझ रहे होंगे और पूरा विश्वास करिए, सरकार अगर इसको सीरियसली ले रही है, अगर सूत्रों से ऐसा पता चला है और सरकार कोई भी कदम उठ-, उठाती है, जैसा अभी लग रहा है सरकार शायद डिक्लेयर करने वाली है, या तो वित्त मंत्री या प्रधानमंत्री या कोई अधिकारी जरूर डिक्लेयर कर देगा कि कोई भी व्यापारी कर्जे के कारण आत्महत्या ना करे। जैसे गुजरात में हुआ अभी, गुजरात में पता है क्या हुआ है, जो साहूकार अनाप शनाप रेट ऑफ इंटरेस्ट लगा रहे थे, जो लोग 10-10, 12-12, 15-15, 20-20% का ब्याज ले रहे थे, उनकी धरपकड़ शुरू कर दी। गुजरात सरकार ने एक सर्कुलर जारी कर दिया कि जिनके पास लाइसेंस नहीं है लैंडिंग करने का, जो ब्याज का काम करने के लिए अधिकृत नहीं है, वो ये काम नहीं कर सकते, और यदि वो करते हैं तो उनके ऊपर धरपकड़ होगी, उन्हें पकड़ा जाएगा।
और पुलिस वाले तो सब पता ही होता पुलिस वालों को तो कौन कहाँ क्या काम कर रहा है। जरा सी कंप्लेंट करी और तुरंत पुलिस आ जाती है। अब वहाँ ब्याज का काम करना लोगों ने बंद कर दिया, अनाप शनाप रेट ऑफ़ इंटरेस्ट लेना बंद कर दिया, लिमिट में रह करके काम कर रहे हैं। तो जो काम गुजरात में हो सकता है वो पूरे देश में क्यों नहीं हो सकता? और क्या करना है, सिर्फ़ एक सर्कुलर ही तो जारी करना है। जैसे गुजरात सरकार ने सर्कुलर जारी किया कि ये अनाप शनाप रेट ऑफ़ इंटरेस्ट नहीं लिए जा सकते, किसी को पैसा वापसी लिए प्रताड़ित नहीं किया जा सकता, किसी के साथ गाली गलौज बदतमीजी नहीं की जा सकती, और यदि कोई साहूकार ऐसा करता है उन्हें जेल की हवा खानी पड़ेगी, उन्हें सजा मिलेगी। बस ये सर्कुलर जारी किया। अच्छा, केंद्र सरकार अगर ऐसा सर्कुलर जारी कर दे तो कि देश में कोई भी साहूकार अगर ऐसा करता है, कोई भी दो प्रतिशत ज्यादा का ब्याज लेता पाया जाता है, या कोई किसी के हरेस करता है, किसी को पैसा वापसी के लिए गाली गलौज बदतमीजी मिसबिहेव करता है, तुरंत उनको जेल भेजा जाएगा। अगर कोई एनबीएफसी वाला होगा, बैंक वाला होगा, उनका लाइसेंस कैंसिल होगा और कम से कम उन्हें पांच साल की सजा मिलेगी। सिर्फ इतना डिक्लेयर कर दें, बहुत सारे लोगों को राहत मिल जाएगी। कर सकती है सरकार, चाहे तो कर सकती है। और अभी क्योंकि वर्तमान में नरेंद्र मोदी जी या भारतीय जनता पार्टी सरकार में है, तो हम उनसे ही मांग करेंगे। कई लोग यहाँ भी आकर के कह रहे हैं आप तो अपनी पार्टी बना रहे हो, आप तो संगठन बना रहे हो। भाई मैं एक पॉलिटिकल ट्रेनर हूं, मेरे 20 से ज्यादा स्टूडेंट ने पार्टी बनाई हुई है और वो पार्टियां मेरी ही पार्टियां हैं, मैं उनमें से किसी भी पार्टी का इस्तेमाल कर सकता हूं अगर मुझे राजनीति करनी है। लेकिन हाँ, ये क्योंकि राजनीतिक मुद्दा है तो इसका समाधान राजनीति से निकलेगा। सरकार पर हर तरह का दबाव बनाने की कोशिश कर रहा हूं। जनता के जन समर्थन के आधार पर भी दबाव बनता है सरकार पर, सरकार पर मुद्दों के आधार पर भी दबाव बनता है, सरकार पर दबाव बनता है। जैसे वित्त मंत्री पर अब दबाव बनेगा क्योंकि हम पीएमओ चले गए। अच्छा, अगर प्रधानमंत्री जी भी ना करें तो हम राष्ट्रपति के पास जा सकते हैं, हम लोग सुप्रीम कोर्ट जा सकते हैं, हमारे पास बहुत सारे विकल्प हैं। सरकार पर हर लीगल तरीके से जो सिस्टमेटिक तरीका है, जो कॉन्स्टिट्यूशनल राइट्स हमारे, उनका इस्तेमाल करके जहां जहां से दबाव बनाया जा सकता होगा दबाव बनाएंगे। और यकीन मानिए सरकार दबाव में है। मेरा विश्वास है कि प्रधानमंत्री जल्दी ही इस पर कोई निर्णय लेने जा रहे हैं, जनता को राहत देने जा रहे हैं। मुझे ऐसा लग रहा है, हो सकता है मैं गलत हूं, लेकिन मैं जितना उनको रीड करता हूं या मैंने जितना भारतीय जनता पार्टी के नेताओं को जाना है, समझा है, नरेंद्र मोदी को जितना जाना समझा है, मैं जानता हूं कि वो राजनीति को समझते हैं, वो इस मुद्दे की गंभीरता को समझ पा रहे हैं और वो समझ पा रहे हैं कि ये कितना बड़ा मुद्दा है और ये कितना बड़ा हो सकता है। और जिस स्पीड से आप लोग काम कर रहे हैं, अभी तो देखिए ना हमारे दस हजार से ज्यादा कर्जा मुक्ति केंद्र खुले हुए हैं। हर केंद्र पर कोई व्यक्ति दो फॉर्म भरवा रहा है, कोई चार भरवा रहा है, कई केंद्र वाले ऐसे हैं जिन्होंने सौ सौ, दो दो सौ, पांच पांच सौ फॉर्म भरवा दिए। तो सरकार पर दबाव पड़ना तो लाजमी है। और कोशिश करिए, अपनी तरफ से कोशिश करिए, ज्यादा से ज्यादा लोगों तक जानकारी पहुंचाइए। और मेरा विश्वास है कि नरेंद्र मोदी जी कर्जा माफ करेंगे अगर उन्हें सत्ता में वापसी करनी है या सत्ता में बने रहना है, वरना ये तो कंफर्म है कि सत्ता में वो नहीं आ पाएंगे अगर जनता को राहत नहीं दी गई, क्योंकि अब ये जग जाहिर हो चुका है कि जनता बहुत ज्यादा परेशान है और परेशानी का कारण सरकार की गलत नीतियां हैं। बहुत सारे लोग, ज्यादातर लोगों ने बताया नोटबंदी, जीएसटी, लॉकडाउन, तीन बड़ी समस्याएं हैं जिनके कारण लोग कर्जे की दलदल में फंसे हैं। और इन तीनों के लिए, तीनों में से किसी के लिए भी जनता दोषी नहीं है। जनता ने नोटबंदी नहीं करी, जनता ने जीएसटी नहीं लगाया, जनता लोग लॉकडाउन नहीं लगाया, लॉकडाउन नहीं लेकर आई, कोरोना नहीं लेकर के आई। जिन लोगों ने ये सब काम किया है सजा उनको मिलनी चाहिए, जनता को नहीं। और कोई गलत कदम मत उठाइए। अभी आज भी पता चला एक परिवार ने सुसाइड कर लिया। भाई आप लोग रहोगे ही नहीं दुनिया में तो मैं लड़ाई लड़ूंगा किसके लिए?
ये समय गलत कदम उठाने का नहीं, कोई गलत कदम मत उठाओ। आप कर्जे की दलदल में फंसे, इसमें आपकी गलती नहीं है, इसके लिए सरकार की गलत नीतियां जिम्मेदार हैं और सरकार को इस पर संज्ञान लेना पड़ेगा, मेरा विश्वास करिए। और नरेंद्र मोदी जी करेंगे तो अच्छी बात है। यदि ये सरकार जनता का कर्जा माफ नहीं करती है तो मैं आपको लिख करके दे रहा हूं, 2024 में जनता इन्हें वोट नहीं करने वाली है और इनके ही समर्थक वोट नहीं करने वाले, क्योंकि व्यापारी वर्ग इनका ही समर्थक है। अब वो समझ चुका है कि इनको वोट देने में तो अपना नुकसान है। अभी भी उनके पास समय है, अगर वो वाकई जनता के हित में काम करना चाहते हैं और जिसका मुझे विश्वास है कि वो करेंगे, नरेंद्र मोदी जी संज्ञान लें इस पर, जल्दी ही तय करें कि जनता का कर्जा माफ किया जा रहा है और जिनका कर्जा माफ नहीं हो रहा उन्हें कम से कम दो वर्ष का समय दिया जाए ताकि वो अपना कर्जा आसानी से चुका सके।